नमस्ते आपका तेहदिल से स्वागत कक्षा पांचवी हिंदी सुलब भारती योग्य चुनाव राजा मंगल सेन के मंत्री जगत्राम बूडे हो चुके थे उन्होंने राजा से स्वायं को सेवा मुक्त करने की विनती की राजा मंगल सेन ने कहा आप पहले अपने जैसे सेवा भावी परोप करी और इमांदर मंत्री का चुनाव कर लिजिए तभी आपको सेवा मुक्त किया जा सकता है जगत्राम ने आदेश दिया राज्य में धिंडोरा पिटवा दो कि राज्य के नए मंत्री का चैन अगले गुरुवार को किया जाएगा इस पत के इच्चूक ग्यारह बजे राज्य दर्वार में पहुचे हरकारे गाव गाव धिंडोरा पिटने लगे चैन वाले दिन राज्य दर्वार की ओर जाने वाले मार्ग पर सुबसे ही नव इवकों की भीड लग गई थी सेकडों के संख्या में युवक दर्वार की ओर जार है थी इसी रास्ते पर एक तरफ एक व्रिध्ध हताश सा बैठा था उसी बैल गाडी का एक पहिया रास्ते के किनारे कीचण वे फस गया था व्रिध्ध ने कई बार पहिया कीचण से निकालने की कोशिश की पर असफल रह मंत्री पत के अनेक उम्मिद्वारों ने राज दर्वार जाते समय ये द्रिश्य देखा पर किसी ने भी व्रिध्ध की साहता नहीं की उम्मिद्वार योकों में एक था कर्मविर कर्मविर निर्धन परिवार का प्रतिवाशाली नवयोक था वो तेजी से राज दर्वार के ओर जा रहा था उसी समय बैल गाडी वाला व्रिध्ध एक बार फिर पईया कीचण से बाहर खीचने का प्रयास कर रहा था यह द्रिश देख कर दरबार पहुँचने के चिंता न करते हुए कर्मविर सीधे कीचण में उत्रा जोर लगा कर उसने बैल गाडी का पैया कीचण से बाहर निकाला व्रिध्ध ने उसे धेरो अशिरवाद दी फिर इनाम में कुछ रुपे देने चाहे पर कर्मविर ने विनम रता से मना कर दिया देर हो जानी के अशंका से भागते दवडते कर्मविर दरबार पहुँचा वह हाफ रहा था उसके कपड़े कीचण से सने थे सारे उम्मीदवार उसे देख कर हसने लगे तभी बैल गाडी वाला व्रिध भी वहाँ पहुचा वह व्रिध कोई और नहीं बलकि स्वायम मंत्री जगतराम थे उन्होंने सारी घटना राजा को सुनाई फिर जगतराम ने राजा से कहा महराज कर्मविर में सारे गुन है जो राज्य के मंत्री के लिए अवश्चक है सारी बाते जानकर राजा मंगल सेन बहुत प्रसन्न हुई उन्होंने कहा जो सामा न्यादमी की पीड़ा से दुखी होता है उसे दूर करने का प्रयास करता है वही राज्य के उन्चे पत पर बैटने का अधिकारी होता है जगतराम जीने युग्य वक्ति का चुनाव किया है आज से कर्मवीर राज्य के नए मंत्री होंगे प्रॉब्स प्रॉब्स